नमस्कार दोस्तों मैं धर्वेन वर्मा उनलाइन इस्टडिविट डिकी में आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूँ जैसा कि हमने आपसे प्रोमिस किया था कि जब NCF 25 और RT 129 के वन लाइनर क्यूशन कंप्लिट हो जाएंगे उसके बाद आपको एक टेस्ट मिलेगा जिसम आप हमारे रेगुलर वीडियो देख रहेंगे तो एक वीडियो यहाँ पर आपको NCF 25 के मिलेगा जिसमें टोप 70 प्रशन लिये हैं वन लाइनर क्यूशन है और दूसरा वीडियो आईटी एक तो 29 पे लिया गया है जिसमें टोप 50 प्रशन यानि कि दूनों वीडियो यदि करते हैं ने की निभाते हैं वैसा आपको भी एक वादा करना है कि इस वीडियो को आपको जादा से जादा लाइक करना है और जादा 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 जितने भी आपके पास में गुरूप है उन सब को इस वीडियो को सेयर करना है उन सब गुरूप में और चैनल को जितने भी व्यक्ति देखरी जदरे मी विद्यार से देखने सभी को बिना सिस्क्राइब करें नहीं जाना है ये एक वादा आपको मुझसे करना है तो यहाँ पर सत्र प्रशने मिलेंगे ज्यादर समय नहीं लूँगा प्रशने पढ़ेंगे चार विकल पर पढ़ेंगे और डाक्ट पांसर नहीं लगा पा रहें नहीं समझ पा रहें तो वीडियो को पूस कर लिजेगा जैसे ही प्रशना है और अच्छे से इत्मनान से पढ़िएगा उसके बाद आंसर अपनी कोपी में या फिर कमेंट से के माद्यम से भी दे सकते हैं तो शुरू करते हैं आज का पहला प् तो यहाँ पर आपका राइट आंसर होगा 1904 से याद रखेगा जिला प्रात्मिक सिक्षा जो कारेकरम हैं दोस्तों ये 1994 वर्स में लागू किया गया था जिला प्रात्मिक सिक्षा कारेकरम तो यहाँ पर तीसरा वाला विकल्पे आपका सही होगा दूसरा प्रस्ण सिक्ष तो यहाँ पर आपकर आइट आंसर होगा हरबट ने याद रखेगा सिक्षण में जो पांच अपचारिक पद दिये हैं वो हरबट से के द्वारा दिये गए हैं तीसरा प्रश्ण सिक्षा का अधिकार उद्गोसित हुआ यहाँ पर देखिये पूछा क्या गया है जो सिक्षा का अधिकार है वो कब उद्गोसित हुआ है 2007 में 2008 में 2009 में 2010 में काफी इंपोटेंट हैं ध्यान दिजीगा प्रश्ण को आपको अच्छे से पढ़ना है उसके बाद आंसर देना है तो यहाँ पर आपकर आइट आंसर होगा 2009 में याद रखेगा सिक्षा का अधिकार कब उद 2009 में उद्गोसित हुआ था चैजिग राश्टि पाट्चरिया 2005 के नुसार अध्यापक की भूमी का किस प्रकार की होगी यहाँ पर देखिए 2005 के नुसार बताना है आपको कि अध्यापक की भूमी का किस प्रकार की होगी प्रॉक्त सभी, फिर मैं आपको बता रहा हूं, जिस समय में मैं आंसर बता रहा हूं, उसमें आप एदए आंसर नहीं दे पा रहे हैं और अंसर अपने कॉपी में या फिर कमेंट सी के माध्यम से जरूर दीजेगा तो यहाँ पर उप्रुक्त सभी आपको राइट अंसर होगा निसुलक एवम अनिवारे सिक्षा बालको का अधिकार 2009 के अंतरगत किसी भी अध्यापक को निम्न में से किस कारे के लिए नहीं लगाया जा सकता यहाँ पर देखिए अध्यापक के बारे में पूछा गया कि इनको कुन से कारे के लिए नहीं लगाया जा सकता यहाँ पर RTE 129 के नुसार पूछा गया है दस वर्ष परशाथ होने वाली जनगन्ना में आप दाराहत कारे में चुनाव सम्मंदी कारे में पर पल्स पोल्यो कारे करम में तो यहाँ पर देखिए अध्यापक को आप पल्स पोल्यो कारे करम में नहीं लगा सकते जो कारे है इसमें इनको नहीं लगाया जा सकता पर दस बर्शे परशाथ होने वाली जनगन्ना भी अध्यापक करते हैं आपदा रहात में भी इनको लगाया जा सकता है और चुनाव सम्मंदी कारे में भी अध्यापक को लगाया जा सकता है यहाँ पर आपको जो राइट आंसर होगा वो फोर्त वाला होगा चटा प्रशन है भारत का भाष्य उसकी कक्छाओं में निर्मित हो रहा है यहाँ मत किस आयोग का है यहाँ पर जो मत दिया गया है यह किस आयोग के द्वारा दिया गया है बतारा है मुदालियर आयोग सेंडिलर आयोग डाक्टर रादा करशनन आयोग या फिर कोठारी आयोग काफी important हैं तो दियान दीजेगा यहां पर सबसे पहले आपको answer बताना है तो यहां पर आपने answer बता दिया होगा तो यहां पर आपका right answer होगा कोठारी सिक्षा आयोग याद रखेगा भारत का वविश्य उसकी कक्षाओं में निर्मित हो रहा है यहां मत कोठारी पर आपका सही होगा सिक्षा का अधिकार अधिनियम 2009 में एक अध्यापक के लिए नियुनतम कारे गंटे प्रती सब्ता निर्धारित की गए हैं जैसा कि यदि आपने फर्स्ट वीडियो देखा होगा इनसीफ 2005 का सोरी आयटी एक्ट 2009 का तो उसमें हमने प्रती सब्ता प्र प्रती सब्ता निर्धारित किये गए हैं वो 45 गंटे किये गए हैं कितने 45 गंटे आठवा प्रस्ने हैं भारत के सविधान का कौन सा अनुक्षेद सिक्षा के अधिकार का प्रावधान करता है अनुक्षेद 19, 20, 21 ए या पिर अनुक्षेद 32 यदि आपने इस वीडियो को कम अनुक्षेद 21 ए याद रखेगा भारत के सविधान का अनुक्षेद 21 ए सिक्षा के अधिकार का प्रावधान करता है यहाँ पर तीसरा वाला विकल्पे आपका सही होगा अगला प्रस्न है निमलिकित में से क्या उत्तम उपलब्दी परिक्षण की विशिस्ता नहीं है प् यहाँ पर तीसरा वाला विकल्पे आपका सही होगा दर्स्वा प्रस्न है निम्न में से कौन सा मुल्यांकन के त्रीकोन का भाग नहीं यहाँ पर देखे मुल्यांकन के जो त्रीकोन का भाग नहीं है उसके बारे में आपको बताना है सेक्षिक उद्देशी है मुल्यांकन ह अगला प्रशने है छैसे 14 वर्ष पाठचरिया रूप रेखा 2005 के अनत्रगत परिक्षा सुधारों में निमलिकित में से किस सुधार को सुझाया गया है यहां पर देखे नसी एभ दोह जार पांच के अंतरगत पूछा गया है कि परिक्षा सुधारों में निमली खित मैं से किस सुधार को सुझाया गया है खुली पुस्तक परिक्षा सतत या निरंतर एवं व्यापक मुल्यांकन सामुह कार्य मुल्यांकन या फिर इन में से सभी तो यहां पर आपका राइट आंसर होगा खुली पुस्तक परिक्षा सतत या निरंतर एवं व्यापक मुल्यांकन और सामुह कार्य मुल्यांकन इनको स्थिव सभी सभ़ा पुक है कई चात्रों की गरह का रिखांडी देना चाहिए जादा कम अनुचीत थे शुप संतूलित worried का दिया जाना चाहिए भो संतूलित रूप में दिया जाना चाहिए तो यहाँ पर आपका राइट आंसर फूर्ट वाला होगा चलिए तेरवा प्रशन है नामांकन बढ़ाने उनकी उपस्तिती बनाए रखने एवं बच्चों का पोषण इस तर सुधारने हितू प्रात्मिक सिक्षा के लिए राष्टी पोषण सयोग कारिकरम कब सुरू किया गया यहाँ पर आपको बताना है जो राष्टी पोषण सयोग कारिकरम है इसकी शुरुवात कब की गई थी इसे कब सुरू किया गया था चार जुन 2005 में 15 अगस्त 1995 में 2 अक्टवर 2005 में या फिर 26 जनवरी 2008 में काफ़े इंपोटेंट प्रशन है आयमपी प्रशन है तो ध्यान द अगला प्रशन है म्यशुय अठया नचानवर को पड़ना है उसके बाद आपको आध कके गई थे सिक्षा-प्राथमिक्त सिक्षा-कारिकरम की राष्टि-अध्यपक परिशतք राष्टि-भाल-भवन की या फीर राष्टि-शाक्षर्ताा मिसन की इसके बाद आपका राइटा अंसर होगा जिला प्रात्मिक सिक्षा कार्यक्रम की याद रखेगा मैं 1998 में जिला प्रात्मिक सिक्षा कार्यक्रम की स्थापना की गई थी अगला प्रशन है सिक्षा का अधिकार अधिनियम 2009 में एक अध्यापक को निमलिखित में दायत्व पूरा करना होग विद्याले में नेमित रूप से उपस्तित होना होगा पाठिक्रम का संचलन कर पूरा करना होगा संपूर्ण पाठिक्रम को निर्धारित समय पर पूरा करना होगा या फिर इन में से सभी सरालसा प्रशन है क्यूज के तोर पर आपको इसका आंसर कमेंट से के माध्यम से बताना है कि 15 प्रशन का आंसर क्या होगा आपको 15 प्रशन डालना है कमेंट से में और इसका आंसर A, B, C या फिर D में आंसर देना है कमेंट से के माध्यम से दीजिगा वहीं पर मैं आपको बताऊंगा कि आपने स पर थिस यहां पर आपका राइट आंस रोगा 25 प्रतिस याद रेखेगा RTE कानून के अंतर गत हर नीजी विद्याले को 25 प्रतिस जाले गरीव बच्चों को प्रवेश देना होगा तो यहां पर पहला वाला विकल्पे आपका सही होगा अगला प्रश्ण है RTE का कानून बना है उन आई वर्ग के बच्चों के लिए जो है यहाँ पर आपको बताना है कितने से कितने वर्ष के बच्चों के लिए जो RTE कानून है वो कितने से कितने वर्ष के बच्चों के लिए बना है अगला प्रस्णी है भारत के सविधान में कौन सा अनुक्षेद सिक्षा के अधिकार का प्रावधान करता है तो इसका अंसर में आपको बता चुका हूँ अनुक्षेद 21A है याद रखेगा तीसरा वाला विकल्प सही होगा भारत के सविधान में अनुक्षेद 21A सिक्षा के अधिकार का प्रावधान करता है रिपेटेट प्रस्ने है ठारवा अगला प्रस्ने है आर्टी एक्ट दोजार नो के नुसार प्रात्मिक विद्यालियों में सिक्छकों को प्रतिस अपता कुल कितने गंटे की योजना बना कर कारे करना चाहिए 30 गंटे 45 गंटे 42 गंटे या लेकिन आपका आंसर क्या होगा 45 गंटे ही होगा आर्टी एक्ट दोजार नो के नुसार प्रात्मिक विद्यालियों में सिक्छकों को प्रतिस अपता कुल कितने गंटे की योजना बना कर कारे करना होगा सिक्छा का अधिकार अधिनियम दोजार नो लागू नहीं होता है निसक्त बच्चों के लिए 6-14 वर्ष के बच्चों के लिए 14-18 वर्ष के आयू के बच्चों के लिए और बच्चों की नियमित उपरस्तिती इन तीनों के लिए लागू होता है निशक्त बच्चे साथ में 6-14 वर्ष आयू के बच्चे और बच्चों की नियमित उपरस्ति इन तीनों के लिए लागू होता है 2009 सिप्चा का अधिकार अधिनियम या फिर RT-2009 इन तीनों के लागू होता है नाकि 14-18 वर्ष के आयू के बच्चों के लिए तो यहाँ पर तीसरा वाला विकल्प आपका सही होगा अगला प्रस्न है एनसीअप 2005 के द्वारा प्रतिपादित मुख्य बदलाव है यहाँ पर देखिए कौन से बदलाव किये गए हैं एनसीअप 2005 के द्वारा अधियापकी जाज परताल के साथ सिखना कक्छा कक्छ में सिखना किताबों में से सीखना या फिर विस्तरत सामाजिक संधर्व में सीखना यहाँ पर आपका राइट आंसर होगा एक ही आयू वर्ग के बच्चों पर प्रसारित करता है वहाँ निम्न को जाजना चाहरा है वेदता को विश्वसनिता को वश्तुनिता को या फिर उप्यूगिता को बताइए यहाँ पर क्या राइट आंसर होगा तो यहाँ पर आपका right answer होगा वस्तु निष्टता को यहाँ पर वहाँ किसका जाचना चाह रहा है वस्तु निष्टता को जाचना चाह रहा है तो यहाँ पर तीसरा वाला विकल्पे आपका सही होगा अगला प्रश्नी है एक बालक को वस्तूओं को देखने में कुछ समस्या है उसका दाकिला NCF 2005 के अधार पर किस विद्याले में होना चाहिए यहां पर देखे एक बालक है जो वस्तूओं को देखने में कुछ उसको समस्या हो रही है तो NCF 2005 के अधार पर उसे किस विद्याले में दाखिला करना चाहिए या फिर होना चाहिए नीमत विद्याले में, विशिष्ट विद्याले में, समावेसी विद्याले में या फिर एक सही होगा अगला प्रश्ण है किर्यात्मक अनुसंधान का केंद्र बिंदु यहां पर देखे किर्यात्मक अनुसंधान का केंद्र बिंदु क्या है इसके बारे में बताना है छेत्र अध्यन है तो परिक ना परिक्छन परिकल्पना में नविनता विदी को समानिकरत करना य था पर आपका राइट आंसर होगा अस रहाँ संधर्बंगत समया अनुसंधान याद रखेगा किर्यात्म कुर्शन्धान का जो केंदरबिंदुू होगा यहां पर डी वाला विखलपे आपका सही होगा एगला प्रश्ण हे निमध में से कों सी एक अच्छे प्रस्ण पत्रे की विशिस्ता नहीं हो सकती प्रस्ण को ध्यान से पढ़ना है एक अच्छे प्रस्ण पत्रे की विशिस्ता कौन सी नहीं हो सकती इसके बारे में आपको बताना है विशेवस्तू की सभी इकाईयों का सावेस होना सबी प्रशन विशिष्ट उद्देश्यों का मापन करने वाले होना प्रशन सरलता से कठिनता की और होना या फिर विशेय के विबिन चेत्रों में चयन संबंदी छूट कम से कम होना तो यहाँ पर आपको बताना है कौन से विशिष्टा नहीं हो सकती यहाँ पर आपका रायटा अंसर होगा विशेय के विबिन चेत्रों में चयन संबंदी छूट कम से कम होना यह एक अच्छे प्रशन पत्री की विशिष्टा नहीं हो सकती तो यहाँ पर फूर्त वाला विकल्पे आपका सही होगा अगला प्रशनी है सिक्छन करते समय अध्यापक को ध्यान नहीं रखना चाहिए किसका ध्यान नहीं रखना चाहिए चात्र केंदेत सिक्छन का विश्टिकत विबनताओं का जातिकत वहत भाव का या फिर बालकों की सीखने की जातिका तो यहाँ पर देखे जातिकत भेध भाव का ध्यान बिल्कुल भी नहीं रखना चाहिए जब सिक्षन करते समय ध्यापक को किस बात का ध्यान नहीं रखना चाहिए तो जातिकत भेध भाव का ध्यान नहीं रखना चाहिए काफी इंपोटेंट हैं याद रखेगा तीसरा वाल पुको ध्यान से पढ़ा तो आसानी से आप आंसर दे सकते हैं, NCF 2005 का मार्ग दर्शी सिध्धान्त कौन सा नहीं है, ज्यान को स्कूल के बहारी जीवन से जोड़ना, पढ़ाई को रटन प्रणाली से मुक्त कराना, अंग्रजी भासा में सिक्षा देना या फिर बच्चों को विकास के अवसर उपलब्द कराना, तो यहाँ पर देखिए, अंग्रेजी भासा में सिक्षा देना, यहाँ पर NCF 2005 में त्री फार्मूला दिया था भासा का, जिसमें हिंदी, अंग्रेजी, जो मातर भासा बोली जाती हुहां की, उसमें आप सिक्षा प्रदान कर सकते हैं, तो जरूर नहीं कि अंग्रेजी भासा में ही सिक्षा दें, तो यह NCF 2005 का मार्ग दर्शे सिध्धानतर नहीं होगा, तो तीसरा वाला विकल पर आपका सही होगा, चलिए, अगरा प्रशन है, राश्टी पाट चर्या की रूपरेखा 2005 दस्तावेज में भासा के लिए नहीं ऐसा, दो आप тебе भासा, या फिर बहु भासा जैसा कि मैंने अभी आपको बताया था कितनी भासा नहीं थे, तीन भासा, जैसा कि मैंने आपको बताया हिंदी, अंग्रेजी और मातर बासा, ये तीन भासा इंक्लूड है, राश्टी पाट चर्या के रूपरेखा 2005 इसके बारे में आपको बाताना है, चारों विकल्पों को आपको दियान से पढ़ना है, बड़े विकल्पे नहीं पढ़ूँगा, ड़कली आंसर बताँगा, वीडियो को पूश कर लिजेगा, और इसका अंसर आप आसानी से, कमेंट से के मत्रम से, या फिर कोपी में लिख ल होना चाहिए, तो यहाँ पर आपको जो राइट आंसर होगा, वो तीसरा वाला होगा, एन्सीफ दोजार पांच में कला सिक्षा को विद्याले में जोडने का उद्देशी है, उसके बारे में आपको बताना है, सांसिक्रतिक विरासत की प्रसंसा करना, छात्रों के व्यक्त और मानसिक स्वास्त को विक्षित करना, याद रखेगा, एन्सीफ दोजार पांच में कला सिक्षा को विद्याले से जोडने का उद्देशी होगा, छात्रों के व्यक्तित्व और मानसिक स्वास्त को विक्षित करना, तो यहाँ पर बी वाला विकल्पे आपका सही होगा, रेक्तिस्तान में मापन की भूमिका सब सीखी हुई कुसलताओं में निस्पादन का एक संपून अवलोकन देती है। तिस्वा प्रस्न है एक विशिष्ट अधिगम अनुभव प्रदान करने के पश्यात अधिगम किस इस्तर तक हुआ है। उप्युकते हैं तो यहाँ पर पहला वाला विकल्पे आपका सही होगा। जिदि आप जो मैं उत्तर बता रहा हूँ वो जिदि आप अपनी कोपी में या फिर कमेंट्स के माध्यम से दे रहें तो आप एक एक नंबर जोड़ते चलिएगा। बार बार नहीं बताऊंगा। अगला प्रस्ने हैं निमलिकित में से किसे ध्यान में रखकर अधिगम उद्देश्यों का निर्धारन किया जाना चाहिए। अगला प्रस्ने हैं भारत के सविधान के किसके लिए निसुलक अनिवारी सिक्षा है यहाँ पर प्रस्ण फिस्ट दोराते हैं भारत के सविधान में किसके लिए निसुलक अनिवारी सिक्षा है सभी चात्रों के लिए 14 वर्स तक के सभी बच्चों के लिए सभी छात्र वा प्रोडों के लिए और सभी नागरिकों के लिए तो यहाँ पर आपका राइट आंसर होगा 14 वर्स तक के सभी बच्चों के लिए याद रखेगा भारत के सभी धान में जो निसुलक अनिवारी सिक्षा है वो 14 वर्स तक के सभी बच्चों के लिए हैं याद रखेगा सभी चात्रों के लिए नहीं है तो राइट आंसर आपका यहाँ पर बीवाला होगा अगला प्रस्न है सिक्षा का अधिकार अधिनियम 2009 लागू हो गया था कब हुआ था यहाँ पर ध्यान देना है प्यान देना है पूछा क्या गया है एक अप्रेल 2009, एक अप्रेल 2010, एक अप्रेल 2011 या फिर एक अप्रेल 2008 तो यहाँ पर सिक्षा का अधिकार अधिनियम 2009 यह लागू होगा hydraulी आपको काफ इंप्रेल 2009 अग्जाम में पूछा जाता है और बच्चे कन्फ्यूज होकर वहाँ पर 2009 आंसर लगा कर आ जाते हैं जो की गलत होगा आपकर आइट आंसर होगा 1 अप्रेल 2010 सिक्षाक अधिकार अधियम 2009, 1 अप्रेल 2010 को लागू हो गया था अगले प्रिश्णी को पड़ेंगे तो यहाँ पर प्रात्मी कक्षा में सिक्षक और चात्र का अनुपात पूछा गया है तो जैसा कि आपने वो वीडियो देखा होगा तो यहाँ पर आसानी सा आप आंसर लगा सकते हैं एक अनुपात 30, यह प्रात्मी कक्षा के लिए होगा एक अनुपात 35, याद रखेगा प्रात्मी कक्षा के लिए एक अनुपात 30 और उच्चे प्रात्मी कक्षा के लिए जो सिक्षक और चात्र का अनुपात होगा वो एक अनुपात 35 होगा तो यहाँ पर आइट आंसर क्या होगा दोनों में पहला वाला होगा एक अनुपात तीस एक सिक्षक और तीस विद्ध्यारति या फिर छात्र याद रखेगा प्रात्मी किस्तर पर नियुनतम कारे दिवस यहाँ पर देखे प्रात्मी किस्तर पर पूछा गया है जैसा कि मैंने आपको बताया उच्छे प्रात्मी किस्तर पर भी नियुनतम कारे दिवस होते हैं ध्यान देना है कौन से इस्तर पर पूछा गया है तो प्रात्मी किस्तर पर पूछा गया है 200 है 220 है 1000 है या फिर 800 है तो यहाँ पर प्रात्मी किस्तर पर पूछे तो आपका राइट आंसर क्या होगा 200 यानि कि पहला वाला विकल्प सही होगा उच्चे प्रात्मी किस्तर पर नियुनतम कारे दिवस पूछे तो आपका राइट आंसर क्या होगा यहां पर प्रात्मिय किस्तर के बारे में पूचा गया है, तो आपका राइट आश्र होगा, यहां पर इससे समझ सकते हैं, ये प्रात्मिकिस्तर के गंटे और दीवस है और ये उच्छ प्रात्मिकिस्तर के गंटे और दीवस है याद रखेगा जो 800 है और 1000 है ये गंटे है और 200 और 220 क्या है ये दीवस है तो यहाँ पर इस प्रकार से भी आप इसको समझ सकते हैं तो यहाँ पर आपको राइट आंसर क क्या वगा प्रात्मी किस तर पर जो शैक्षिक निधरित किया गया है घंटेव आठीसोग्यां किया गया है पहला वाला विकलत में आपका सही होगा अगला प्रस्न है एक सिक्षक प्रस्ण पत्र बनाने के बाद यहां जाज करता है कि क्या प्रस्ण परिक्षण के विश्ष्ट उद्देश्यों की परिक्षा ले रहे हैं यहां मुख्य रूप से प्रस्ण पत्र रिक्तिस्तान के बारे में चिंती थे किसके बारे में चिंतिते संपूर्ण विसेवस्तु को सामिल करने में प्रस्णों के प्रकार विश्वस्नीता या फिर वेदता तो यहां पर आपका रायट आंसर होगा संपूर्ण विसेवस्तु को सामिल करने के बारे में चिंतिते यहां प्रस्ण पत्र तो यहां पर आपका सुधार को सुझाया गया है ये प्रस्न अभी थोड़ी देर पहली मैं आपको बताया था रिप्टेट प्रस्न है तो आपका राइट आंसर क्या होगा आपको पता होगा क्योंकि थोड़ी देर पहली बताया था इन में से सभी स्खुली पुष्टक परिक्षा सतत एवं निरं में सत्य नहीं है प्रस्ण को ध्यान से पढ़ना है को उनसा कथन है जो सिक्षण के बारे में सत्य नहीं है सिक्षण में सुधार किया जा सकता है सिक्षण अपचारिक एवर मन अपचारिक है सिक्षण विज्ञान के साथ कलाभी है या फिर सिक्षण अनुदेशन है ने चारो वाला विकल्पे आपका सही होगा अगला प्रश्ण है राष्टी बार्चरिया रूपरेखा 2005 के आधारभुत सिध्धानतों में निमलिकित में से कुन सा भाग सम्मिलित नहीं है प्रश्ण को धियान से परना है नेगेटिव प्रश्ण पूछा गया है एंसे अधारभुत प्रश्ण को ध्यान को वास्तिविक जीवन से जोड़ना यदि प्रश्ण को ध्यान से और चारो विकल्पों को ध्यान से पढ़ा होगा तो राइट आंसर आपके सामने है अच्छी बहा परिक्षाओं का आयोजन करना यहां भाग सम्मिलित नहीं है एंसे अधारभुत सिध द्धांतों में तो यहां पर पहला वाला जो विकल्पे होगा वह आपका सही होगा राष्टी पाट चर्या की रोप्रे खा एंसे फट के नुसार गनित सिक्छन का मुख्य उदीशर आपको बताना है एंसे फ्ट कैन सारो होगा बच्चों को अंक गनित का ग्यान देना बच्चों में गनित के प्रतिरुची पेदा करना बच्चों में तारके चिंतन तथा शम्मान समधान युगता का विकास करना या फिर बच्चों का सविगात्मक विकास करना तो यहाँ पर आपका राइट आंसर होगा बच्चों में तारकेक चिंतन तथा शम्मान समधान योगता का विकास करना तो यहाँ पर तीसरा वाला विकल पे आपका सही होगा अगला प्रशन है छोटे सिक्षारतियों में निमलिकित में से कौन सा लक्षण पठन कठनाई का नहीं है यहाँ दिखे कौन सा लक्षण पठन कठनाई का नहीं है छोटे सिक्षारतियों में पूछा गया है सब्दो और विचारों को समझने में कठनाई सुसंगत वरतिनी में कठनाई वर्ण एवम सब्द पहचानने में कठनाई याफिर पठन कठनाई तो यहाँ पर आपका रायट आंस निम्ने कक्षाओं में शिक्छण की खेल विधी आधारी थे यहाँ पर शिक्छण की खेल विधी किस पर आधारी थे यह आपको बताना है तो यहाँ पर आपका राइट आंसर होगा विकास वा वरद्धी के मनोविग्यनिक सिध्धानतों पर आधारीत याद रखेगा सिक्षन की जो खेल विदी है ये विकास वा वरद्धी के मनोविग्यनिक सिध्धानतों पर आधारीत याँ पर तीसरा वाला विकल्पे आपका सही होगा अगला प्रष्ण है बालकों का मुफ्त और अनिवारि सिक्षा कादिकार 2009 में निमन में से किस पर ध्यान नहीं दिया गया है गुमन्तु बालकों के प्रवेश को सुनाचित करना एकेडमिक केलेंडर को निरधारित करना या फिर 14 वर्ष के परश्याथ की सिक्षा तो यहाँ पर आपका right answer होगा कि बालकों को मुप्त एवं अनिवारे सिक्षा का अधिकार 2009 में जिस पर धियान नहीं दिया गया है वो 14 वर्ष के परश्यात की सिक्षा इसके पहले की सिक्षा पर धियान दिया गया है तो यहाँ पर फूर्ट वाला विकल्पिया आपका सही होगा निशुलक एवं अनिवारे सिक्षा का अधिकार 2009 में अनिवारे सब्दिकार थे यहाँ पर देखिए अनिवारे सब्दिकार थे आपको बताना है यहाँ पर क्यूज के तोर पर आपको इसी प्रकार से बताना है तो दोनों के आंसर में करमेंट से की मद्यम से आपको बताऊँगा तो आपको इसका आंसर कहां बताना है कमेंट से के माद्यम से इसका आंसर आपको बताना है तो यहाँ पर अगला प्रशन है हमारा क्रियात्म कनुसंधान मोलिक रूप से बिन है क्योंकि यहाँ अध्यापकों सेक्षीक प्रबंद को एवन प्रशास को द्वारा किया जाता है सोद करताओं द्वारा किया जाता है जिनका विध्याले से कोई सम्मध नहीं होता यहाँ प्रमानिकत उपकरणों पर आधारित होता है या फिर यहाँ नियाई दर्श पर आधारित होता है अगला प्रश्थि पाठ चर्या रूप रेखा 2005 में बहु भासा को एक संसाधन के रूप में समर्थन दिया गया है क्योंकि यहां एक तरीका है जिसमें प्रत्येक बालक सुरक्षित महसूस करे भासागत प्रश्ट भूमी के कारण कोई भी बालक पीछे ना छूट जाए यहां बालकों को अपने पर विश्वास के लिए प्रोष साहन देगा जा प्र्त्येक बालक सुरक्षित महसूस करे भासागत प्रश्ट भूमी के कारण कोई भी बालक पीछे ना छूट जाए और यहां बालकों को अपने पर विश्वास के लिए प्रोसाहन देगा तो यहां पर आपका राइट आंसर उप्रुक्त सभी होगा अगला प्रस्न है विज्यान सिक्षन की वहां विधी जिसमें विध्यारती को एक खोजी के रूप में कारी करने का उसर दिया जाता है कहलाती यहां पर आपका राइट आंसर होगा विध्यान सिक्षन की विध्यारती को एक खोजी के रूप में कारी करने का उसर दिया जाता है तो यहां पर तीसरा वाला विकल्पे आपका सही होगा जब एक खातर गनित की समश्या को स्वयम हल कर सकता है तो सिक्षन के किस उद्देश की पूर्ती कर रहा है अभिवरद्दी ग्यान ग्यानों उप्योग या फिर रोची तो यहां पर आपका राइट आंसर होगा ग्यानों उप्योगी याद रखीगा जब एक खातर गनित की समश्या को स्वियम हल कर सकता है तो सिक्षन के वो ग्यानों उप्योगी उद्देशी की पूर्ती कर रहा है तो यहाँ पर तीसरा वाला विकल्पे आपका सही होगा अगला प्रशन है विद्यारती विज्ञान में चित्र बनाना सीखते हैं या नहीं इसका पता लगाने के लिए बनाए गए प्रशन निमलिखित उद्देशी से शम्मनित होंगे ग्यान अवबोध ग्यानों उप्योग या फिर कोशल तो यहाँ पर आपका राइट आंसर होगा कोशल याद रखेगा विद्यारती विज्ञान में चित्र बनाना सीखते हैं या नहीं इसका पता लगाने के लिए बनाए गए प्रशन कोशल उद्देशी से शम्मनित होंगे तो यहाँ पर फोर्त वाला विकल्पिया आपका सही होगा अगला प्रशन है आगमन विदी आगमन विदी में चात्र अग्रशर होते हैं विशिष्ट से समाने की ओर समाने से विशिष्ट की ओर समाने से समाने की ओर या फिर विशिष्ट से विशिष्ट की ओर तो यहाँ पर आगमन विदी के बारे में पूछा गया है तो आपका राइट आंसर होगा विशिष्ट से समानी की ओर छात्र अगरसर होते हैं आगमन विदी में तो यहाँ पर पहला वाला विकल्पे आपका सही होगा निमनांगित में से पाठ योजना का अंगर नहीं है प्रस्न को धियान से पढ़ना है पाठ योजना का कौन सा अंगर नहीं है पूछा गया है समाने उद्देश विशिष्ट उद्देश शाहिक सामगरी या फिर जाच कारी तो यहाँ पर आपका राइट आंसर होगा जाच कारी याद रखेगा जो जाच कारी है यह पार्थ योजना का अंग नहीं है बाकि समाने उद्देश विशिष्ट उद्देश औ शायक शामगरी यë तीनों ही पाट योजना के अंग है तो यहाँ पर फोर्थ वाला विकल्पे आपका सही होगा हरबट उपाघम पर आधारित गनःती पाठ योजना का दूसरा पद जहांद रिखें़ दूसरा पद पूछा गया है हरवट उपागंपर आधारित गनिती पार्थ योजना का दूसरा पद प्रस्तुति करण होगा तो यहाँ पर बी वाला विकल्पे आपका सही होगा NCF 2005 के नुसार गनित सिक्षन होना चाहिए बाल केंदरित, सिक्षन केंदरित, कक्छा कक्छ केंदरित या फिर पार्थ पुस्तक केंदरित, तो यहाँ पर आपका राइट आंसर होगा बाल केंदरित, याद रखेगा NCF 2005 के नुसार जो गनित सिक्षन होना चाहिए वो बाल केंदरित होना चाहिए, यहाँ पर पहला वाला विकल्पे आपका सही होगा अंधे बालकों की सिक्षन देने की पद्धती, यहाँ पर देखे सरल सा प्रस्ण है, आप सभी को पता होगा इसका अंसर ब्रेल लिपी होगा, अंधे बालकों की सिक्षन देने की जो पद्धती होगी, वो ब्रेल लिपी होगी कौन सा गुण वस्तु निश्टता परिक्षाका नहीं है प्रस्ण को धियान से पढ़ना है यह 4 विकलपों में से वो धैद है विश्वसनी है संपून पाठी करम का मापन है या फिर व्यक्तिनिष्ट है तो यहाँ पर आपका राइट आंसर होगा व्यक्तिनिष्ट याद रखेगा वस्तुनिष्टा पर इक्षा का जो गुण नहीं होगा व्यक्तिनिष्ट नहीं होगा यहाँ फोर्त वाला विकल्पे आपका सही होगा अच्छे प्रस्ण पत्र में गुण होना चाहिए किस प्रकार का गुण होना चाहिए वेरता विश्वसनीता वस्तु निश्टता या फिर यह सब ही यहाँ पर प्रस्ण और चारो विकल्पों को पड़ते ही आप आंसर समझ गए होंगे कि इसमें वेरता विश्वसनीता और व आपका सही होगा अगला प्रशने हैं जब बच्चा सर्प्र telefon नक्से से पढ़ता है तब नक्सा प्रोजेक्टर से उपर होना चाहिए, सता पर पड़ा होना चाहिए, पेपर मसीन पर बना होना चाहिए, या फिर विस्व का होना चाहिए, क्योंकि यहां सबसे बड़ा होता है, तो यहां पर I answer होगा, जब बच्चा सरपतम नक्से से पड़ता है, तब नक्सा गुणों को वर्गी करण किया गया है चार वर्गों में छे वर्गों में दो वर्गों में या फिर तीन वर्गों में तो जितने भी वर्गों में विवाज़ित किया गया है मैं आपको जो एंसेफ 25 का वीडियो है उसमें बता चुका हूँ यहाँ पर डायकली मैं आंसर अध्यापन के व्याख्यान को चुपचाप नोट करते रहते हैं अनुसासित करते हैं प्रस्न पूछते हैं या फिर मन लगाकर सुनते हैं तो यहाँ पर आपका राइटांसर होगा कक्षा सिक्षन तब अच्छा होता है जब चात्र मन लगाकर सुनते हैं तो यहाँ पर फोर्त वाला विकल्प आपका सही होगा अगला प्रस्न है अध्यापक की सरवादिक उप्युक्त उपमा दी जाती है अभी भावक से समाज सुधारक से माली से या पिर राष्टनायक से क समभी होगा अगला प्रस्न है पाक्षिक्रम सिक्षा के उद्देश्योगा होती निर्मान की आवशक्ता सिक्षा की प्रापत ऑती है तो यहाँ पर अमेरिका में दल सिक्षन का सरप्रतम प्रियोग अमेरिका में किया गया है अंतीम प्रशन जैसा कि मैंने आपको बताया है टोटल सतर प्रशन मिलेंगे और काफी प्रशन ऐसे हो हैं जिसमें आपको उन्हें वीडियो में देखने को नहीं मिलेगा क्योंकि नेगेटिव तो इसलिए आपको नए प्रश्ण लगे होंगे तो 70 प्रश्ण है बालग सरप्रतम मातर भासा को सीखता है मातर बोली के रूप में चिलाने के रूप में व्याख्यान के लिए और फिर गाने के रूप में तो यहाँ पर आपका राइट आंसर होगा मातर बोली के रूप में याद रखेगा बालक सरप्तम मात्र भासा को सीखता है मात्र बोली के रूप में तो यहाँ पर पहला वाला विकल पर आपका सही होगा आज का वीडियो आपको काफी पसंद आया होगा तो आपको लाइक करना है जो देख रहे हैं जितने भी आपके पास ग्रूप पर चाहिए धन्यवाद